Hello and I welcome you all. मैं हूं Dhananjay. उम्मीद करता हूं कि आप लोग अच्छे होंगे। मैं ये पर्सनली मान के चलता हूं कि भारत में अब सभी को ये मालूम पड़ चुका है कि आखिर में इलेक्टोरल बॉन्ड स्कीम क्या था और किस तरीके से supreme court of India state bank को रिपीटेडली ये कह रहे हैं कि आप बॉन्ड से संबंधित जितनी भी जानकारी है उसको आप electioncommissionofindia के साथ शेयर करें, ताकि electioncommissionofindia bond से संबंधित जानकारी को अपने वेबसाइट पे जाके अपलोड करें और जिस किसी को भी उस इंफॉर्मेशन को एक्सेस करने का मन हो वो electioncommissionofindia के वेबसाइट पे जाके वो इंफॉर्मेशन एक्सेस कर सकते हैं। लेकिन जिस तरीके से स्टेट बैंक ऑफ इंडिया का रवैया है उसको देख के ऐसा लग रहा है कि state bank of India bond से संबंधित जानकारी को शेयर नहीं करना चाहते हैं। अब पर्सनली मैंने जो ऑब्जर्व किया है वो ये है कि हम अपने आप को किसी भी पॉलिटिशियन या पॉलिटिकल पार्टीज के साथ इतना ज़्यादा पर्सनली अटैच कर लेते हैं कि अगर वो पॉलिटिशियन या वो पॉलिटिकल पार्टी अगर कुछ गलत भी कर रहे हैं और अगर कोई उसके ऊपर सवाल उठा रहा है तो हमें ऐसा लगता है कि वो सवाल पर्सनली हमारे पे उठाया जा रहा है। एक चीज़ का ध्यान रखिए कि भारत एक डेमोक्रेटिक स्ट्रक्चर है। यहाँ पे जितना रूलिंग गवर्नमेंट का इंपॉर्टेंस है उतना ही इंपॉर्टेंस जो अपोजिशन होते हैं उनका भी होता है। ये हो सकता है कि आप अपोजिशन वाले को वोट ना किए हों, लेकिन ये सोचना या ये मानना कि अपोजिशन ही खत्म हो जाए वो कभी भी किसी भी डेमोक्रेटिक स्ट्रक्चर के लिए वो अच्छा नहीं होगा। आज हम इस वीडियो में जानेंगे कि आखिर में supreme court of India ने स्टेट बैंक ऑफ इंडिया को क्या कहा बॉन्ड से संबंधित जानकारी के बारे में। मगर आगे बढ़ने से पहले आपको ये वीडियो अच्छी लगती है तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक एंड शेयर करें, और अगर आपके पास मेरे लिए कोई सजेशन है तो वो भी आप मुझे ईमेल करके बता सकते हैं। ये आपके सामने जुलाई 2021 का आर्टिकल है जहां पे ये बताया जा रहा है कि भारत में 60 लाख से भी अधिक सेंटर और स्टेट की जो पोस्ट है वो वैकेंट है। तो ये बता रहा है कि सरकार कितना ज्यादा इनसेंसिटिव है रोजगार को लेके। अब ये मैं मान सकता हूं कि सबके पास अपने अपने तर्क होंगे, लेकिन आप एक चीज याद कीजिए कि पिछले बार कौन सी स्टेट ने अपने यहाँ पे बिना क्वेश्चन पेपर लीक किए हुए एग्जाम को कंडक्ट करवा दिया था। जहां तक मैं याद कर पा रहा हूं सिर्फ upsc ही वैसा बॉडी है जिसके ऊपर एलिगेशन नहीं लगता है, लेकिन अदर देन upsc जितने और जो एग्जाम कंडक्टिंग बॉडीज हैं सभी के क्वेश्चन पेपर लीक होते हैं और उन सब में क्या होता है कि जो आम जनता है, जो कॉमन एस्पिरेंट है, वो सफर करते हैं और वो इस तरीके से सफर करते हैं जो कि शायद कोई इमेजिन भी नहीं कर सकता है अगर वो उस प्रोसेस का हिस्सा नहीं है तो। यानी कि अगर वो एग्जाम देने के प्रोसेस वाले फेज में नहीं है तो वो कभी नहीं समझ सकता है कि एक एस्पिरेंट का दर्द क्या होता है। वापस आते हैं अपने मुद्दे पे, यानी कि supreme court of India ने स्टेट बैंक ऑफ इंडिया को क्या कहा। supreme court of India ने बहुत ही स्पेसिफिकली कहा स्टेट बैंक ऑफ इंडिया को कि आप पूरा जानकारी को electioncommissionofindia के साथ शेयर करें। अब नॉर्मली क्या होता है कि जब भी हम कोई ऑनलाइन ट्रांजैक्शन करते हैं तो वहां पे एक आईडी जनरेट होता है जिसको कि हम कहते हैं ट्रांजैक्शन आईडी। तो वो ट्रांजैक्शन आईडी बताता है उस ट्रांजैक्शन के बारे में। वैसे ही जितने बॉन्ड को इशू किए गए थे स्टेट बैंक ऑफ इंडिया के द्वारा, उन सभी में alphanumeric कोड्स थे, जिस alphanumeric कोड का इस्तेमाल करके ये मालूम किया जा सकता है कि उस बॉन्ड को किसने बनवाया और किसके लिए बनवाया। कहने का मतलब है कौन डोनर था और कौन उस बॉन्ड को इनकैश करवाया। इनिशियली क्या हुआ कि स्टेट बैंक ऑफ इंडिया ये मानने को तैयार नहीं था कि उस alphanumeric नंबर से जो डोनर है और जो उस बॉन्ड को इनकैश करवाया उसके बीच में कोई जानकारी को एस्टैब्लिश किया जा सकता है। लेकिन फर्दर ऐसा रिपोर्ट आया इन्वेस्टिगेशन में कि उस alphanumeric नंबर से ये जानकारी इकट्ठा किया जा सकता है कि उस बॉन्ड को किसने बनवाया और किस पॉलिटिकल पार्टी के लिए बनवाया गया था। Supreme court of India state bank of India को ये बहुत ही स्पेसिफिकली कह रहे हैं कि आपको सारा इंफॉर्मेशन को शेयर करना है बॉन्ड के संबंधित, लेकिन जिस तरीके से स्टेट बैंक ऑफ इंडिया जानकारी को छुपा रहे हैं, उनका जो ये एक्टिविटी है वो काफी सस्पिशियस है और अगला जो हियरिंग है वो 21 मार्च को यानी कि थर्सडे को है। ये बात आखिर में सोचने वाली है कि आखिर में स्टेट बैंक ऑफ इंडिया को सारा इंफॉर्मेशन को शेयर करने में क्या परेशानी है। और इनफैक्ट जो हमारे Chief Justice of India है D Y Chandrachud सर है, अगर आप इस पैराग्राफ को पढ़ेंगे तो यहाँ पे वो साफ-साफ कह रहे हैं कि आपको सारा इंफॉर्मेशन को शेयर करना है, कोई भी ऐसा जानकारी को आपको छुपाना नहीं है जिससे कि ये डिटेल्स ना मालूम किया जा सके कि आखिर में उस बॉन्ड को किसने बनवाया और किसके लिए बनवाया या किस पॉलिटिकल पार्टी ने उसको redeem किया। और जिस दिन supreme courtofindia ने इलेक्टोरल बॉन्ड को स्क्रैप किया था यानी कि 15 फरवरी को, उस दिन भी supreme courtofindia ने बहुत ही क्लियरली और, और स्पेसिफिकली कहा था कि आपको सारे इंफॉर्मेशन को शेयर करना है। और ये रहे वो कुछ लिस्ट जहां पे आप क्लियरली देख सकते हैं कि कितने बड़े-बड़े फंडिंग्स किए गए हैं। फ्यूचर गेमिंग के जो ओनर हैं सैंटियागो मार्टिन, इनके ऊपर मल्टीपल केसेस हैं, इनके ऊपर मल्टीपल ईडी के रेट्स हैं। और जब से ये इलेक्टोरल बॉन्ड स्कीम को इंट्रोड्यूस किया गया था यानी कि जनवरी 2018 से, तब से ये बिगेस्ट कंट्रीब्यूटर हैं। हालांकि किसी भी पॉलिटिकल पार्टी या पार्टीज को फंड करने का तरीका, तरीका बहुत सारे होते हैं, इलेक्टोरल बॉन्ड स्कीम उसमें से एक तरीका था। तो आप देखिए किस तरीके से जो पॉलिटिशियंस होते हैं या पॉलिटिकल पार्टीज जो होते हैं वो नियम कानून को अपने हिसाब से चेंज करते हैं और कोशिश करते हैं वैसे ही नियम कानून को बनाने का जो उनके लिए मोस्ट सूटेबल रहे। ये सारे इन्फॉर्मेशन भी एक आम जनता को भारत में पता होना चाहिए और अगली बार जब हम किसी को भी वोट करें तो हम सोच समझ के वोट करें और हम ये कभी ना सोचें कि भारत में ऑपोजिशन पार्टीज ही खत्म हो जाए, क्योंकि अपोजिशन पार्टीज जो होते हैं वो चेक एंड बैलेंस का काम करते हैं। और कभी भी किसी पॉलिटिकल पार्टी या किसी पॉलिटिशियंस को सपोर्ट करने के चक्कर में हम ऐसा ना करें कि हम अपने आप को पर्सनली उस पॉलिटिकल पार्टी से अटैच कर लें। I hope that you like the video. अगर फिर भी मुझसे कहीं कोई कमी या कहीं कोई गलती हो गई तो मैं माफ़ी चाहूँगा। मैं चाहूँगा कि आप मुझे ईमेल करके बताएं। See you in the next video. Have a wonderful day. Thank you, take care, good bye.